बात करेंगे Breast Abscess के बारे में कि भाई कई महिलाओं के स्तनों में फोड़ा हो जाता है या कुछ घाव बन जाता है, तो वो क्यों हो जाता है, क्या कारण है, कैसे पहचानना, लक्षण क्या है और पूरा Allopathic Treatment क्या दिया जाएगा, तो इस वीडियो में आप जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखें, ठीक है। तो Breast Abscess नॉर्मल नहीं है, लेकिन कई महिलाओं में ये हो जाता है, ठीक है। वो जो स्तन कैंसर है वो अलग चीज़ होती है, उसमें गठन वगैरह जो बनती है वो बनती है, ठीक है ना। लेकिन कई महिलाओं में ऐसा ऐसा लगता है कि पक गया है, घाव दिखता है, ठीक है, तो वो भी होता है। तो पहले समझो कारण कि ये होता क्यों है। देखो, इसका मेन कारण तो है बैक्टीरियल इन्फेक्शन। कौन सा बैक्टीरियल? स्टेफिलोकोकस बैक्टीरिया एक होता है, उसकी वजह से कई बार स्तनों के अंदर इन्फेक्शन हो जाता है और वहाँ पर फिर घाव बन जाता है, ठीक है। तो एक छाला टाइप का समझ में आता है, फोड़ा फोड़ा टाइप का बन जाता है। तो इसमें इंजरी भी हो सकती है, कई बार ऐसे चोट लग जाती है, स्तन में चोट लग गई है उस कारण भी हो सकता है, ठीक है। आ, या आ, फीडिंग करते वक्त कुछ एक्सीडेंटली चोट लग जाए फीडिंग कराते वक्त, ठीक है। आ, तो ये सब इसके कारण नॉर्मल से दो या तीन है, इंजरी या इन्फेक्शन। तो महिलाओं के स्तन में ऐसे घाव बन जाता है, आ, पस आने लगती है। इसके लक्षणों की बात की जाए तो पस आने लगती है, ठीक है, बदबू आने लगती है, फीडिंग कराते हैं तो वहाँ से सीक्रेशन होने लगता है, पस का सीक्रेशन, पानी से आने लगता है। तो महिलाओं में ये होता है, बड़ी समस्या हो जाती है। तो इसमें आपको करना क्या है, पहले जिस महिला को Breast Abscess हो रहा है तो सबसे पहला काम है भैया कि उसको अगर वो फीड करा रही हैं तो उसको ब्रेस्ट फीडिंग बंद करना होगा, ठीक है। बच्चे को दूध नहीं पिलाना, बिल्कुल नहीं पिलाना, ठीक है। और उसके अलावा आप गर्म पानी से, गुनगुने पानी से सफाई कर सकते हैं, हाइजीन मेंटेन करना पड़ेगा। बात करें की जाए जांचों की, तो कौन सी डायग्नोसिस करना है। देखो नॉर्मली ये Breast Abscess से कोई बड़ी समस्या नहीं है, फिर भी ब्लड टेस्ट किया जा सकता है कुछ इन्फेक्शंस को देखने के लिए, या उस टिश्यू की बायोप्सी की जा सकती है ब्रेस्ट कैंसर का कंफर्मेशन के लिए कि ये कहीं कैंसर डेवलप तो नहीं हो रहा, तो बायोप्सी की जा सकती है, ठीक है। तो नॉर्मल सा ये इन्फेक्शन है, एब्सेस बन गया है, इसको भरने के लिए, इसको सुखाने के लिए क्या किया जाएगा ट्रीटमेंट। तो मेडिकल स्टूडेंट मेरी वीडियो देखते हैं तो उनके लिए ट्रीटमेंट बताता हूँ मैं, एक आम आदमी ये ट्राई ना करे। देखो यहाँ पे कुछ नहीं, नॉर्मल सा आपको सेफेक्सिम ऑफ्लॉक्सासिन का टैबलेट ले सकते हैं, सेफेक्सिम ऑफ्लॉक्सासिन ले सकते हैं या अमोक्सिसिलिन क्लोविनेट ले सकते हैं, ठीक है। तो अपन उदाहरण के लिए मान लेते हैं सेफेक्सिम ऑफ्लॉक्सासिन का कॉम्बिनेशन का आपने टैबलेट ले लिया, जो कि आपको सुबह शाम चलाना है, ठीक है, पाँच दिन या सात दिन तक, ठीक है। इतने दिन तक चलाएंगे तो ये जो इन्फेक्शन हुआ है बैक्टीरियल वो ठीक हो जाता है, ठीक है, पस वगैरह जो बन रही है वो ठीक हो जाती है। इसके साथ ही आपको बाकी सफाई तो करना ही करना है, ड्रेसिंग करना ही पड़ेगी, ठीक है। बीटाडिन के लोशन के साथ, सॉल्यूशन के साथ सफाई करना पड़ेगी, पट्टी वगैरह करना पड़ेगी। तो ये एंटीबायोटिक चलेगा। साथ में जीरोडोल एसपी टैबलेट आता है, जिसके अंदर क्या होता है, एसिक्लोफेनिक होता है, पैरासीटामोल होता है और सेरेशियोपेप्टिडेज होता है। ये टैबलेट भी सुबह शाम चलेगी, ठीक है, सुबह शाम चलेगी पाँच से छः दिन तक।
क्योंकि दर्द सूजन को भी कम करना ज़रूरी है। तो पहली चीज़ हो गई कि भाई इन्फेक्शन कवर हो गया, दूसरा दर्द सूजन भी कंट्रोल हो गया। साथ में हील करने के लिए अपन को सपोर्टिव मल्टीविटामिन्स देना रहते हैं, तो बी कॉम्प्लेक्स और विटामिन सी की टैबलेट को दिया जा सकता है। विटामिन बी कॉम्प्लेक्स का कैप्सूल या विटामिन सी की टैबलेट, ये भी सुबह शाम चलाई जा सकती है और पाँच से छः दिन तक, ठीक है। अब इतना करने के बाद भी अगर घाव नहीं सूख रहा है तो फिर आपको इंजेक्टेबल के ऊपर आना पड़ेगा, पेरेंटल ड्रग देना पड़ेंगे। तो यहाँ पे आप अमिकासिन का इंजेक्शन लगा सकते हैं, इंट्रामस्कुलर या इंट्रावीनस अमिकासिन का इंजेक्शन, वो कवर कर लेता है। उससे भी नहीं हो रहा काम तो फिर मोनोसेफ, मोनोसेफ एक रामबाण है, मोनोसेफ एस बी वाला, ठीक है, साल्बैक्टम वाला, जिसके अंदर सेफ्ट्रिएक्सोन साल्बैक्टम होता है, डेढ़ ग्राम, वन पॉइंट फाइव ग्राम होता है, जो कि इसको आपको इंट्रावीनस लगाना है, स्लो लगाना है और सुबह शाम तीन दिन तक, ज़्यादा नहीं लगाना इसको, तीन दिन ही लगाना है। इतने में क्या होगा कि जो Breast Abscess है वो कवर हो जाएगा, सूखने लगेगा, पस बनना बंद हो जाएगा और फिर धीरे धीरे हील हो जाएगा। तो यही इसका कुछ नॉर्मल सा ट्रीटमेंट होता है। कई लोगों के कमेंट थे कि भाई Breast Abscess को समझाइए, तो ये भी कई बार महिलाओं को हो जाती है समस्या। I hope आप समझ गए होंगे कि Breast Abscess क्या होता है। और यहाँ एक और चीज़, ये किसी भी महिला को हो सकता है, क्योंकि चोट इन्फेक्शन किसी को भी लग सकता है, ठीक है। शादी से पहले भी हो सकता है, शादी के बाद भी हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। तो ठीक है, तो आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे ही वीडियो आपको समय समय पर मिलते रहेंगे जो कि आपको काम आ सकते हैं, आपको गाइड कर सकते हैं। तो आप देख रहे थे Gyanear the medical channel, मैं हूं शिवम। तो मैं मिलता हूं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।